हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज हम आप लोग को एक नई रस्पी बताने जा रहे हैं जिसका नाम है पुटेटो पिन वील्स पुटेटो पिन वील्स बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा दयार कर लेते हैं हमने लिया है दो कप मैदा और दो चम्ममाच मैदा अलक भाउन में निकाल लिया है आदा चम्माच अजवाइन चार जम पτα 1 आज कम लिया हैं और नमक लुट नुशी और लिया है और अजवाइन इसमें आड़ करेंगे अजवाइन अगर आपको पसंदना है तो आप इसका प्रियोग ना करें नमक हम डालेंगे सौज़ अनसार इसका अटा समुसे के अश्यक्ति नापको यूद्रियोग से सब्सक्राइब कि इसका आटा समोसिय के आटे के जैसे चैसे ही बूधा आता आ हैं और इसका गीला नहां करें टाइट रखे। हमारा आता तयार हुसका है अब इसे थोड़ी तर ऐसे ही रख दे कट्काखम इस मैदे का घोल तयार कर लेते हैं पानी आड़ करेंगे और इसका पतला घोल बनाना है इतना पतला घोल थे यार कर लेगे अब हम इसके लिए स्टुफिंग यह लीए इसके लिए हमने चार बढईल आलू को ग्रेड केड़िया। और लाल मिर्च साधनसार अपनी साथ से ले लीजे नमक साधनसार धना और हमने काली मिर्च एक चमच लीए हैं और करेंडे सिर्सloni आपने में एक सकते बालुई हमारी श्टिकिन तयार हो चुकी है अब हम अपने आठे को अच्छे से मसल कर सॉफ्ट कर लेंगे अब इसे रोटी की तरह पतला पतला बेल लेंगे अब हम इसको पतला पतला बेल कर तयार कर लिया है अब हम इसमें अपनी स्टिफिंग को पतला पतला लगाएंगे अब हमारी श्टिफिंग अच्छे से लग चुकी है अब हम इसे जोल कर लेंगे इसको हम ऐसे बढ़ाएंगे तरह अब हम उच्छे से इसको चिपका देंगे अब हम इसके सायड से तालेंगे अब हम इसको पतला पतला कर देंगे अब हम इस तरह से दिंगे अब हम इस तरह से दिंगे कि दिखेंगे यह देखिए हमने पिन वील्स अपने तयार कर ली है अब इने फ्राई करना है हमें हमने तेल गरम कर लिया है इसमें आप हम मैदा डाल के देखेंगे कि इसकी गोली धीमे धीमे उपर आए देखिए तेल बिल्कुर ठीक है अब हम अपने पिन वील्स इसमें प्राई करेंगे ये दान रखे कि इसमें तेल ज़्यादा गर्म ना हो क्योंकि हम इसको इसमें डिप करेंगे दिप करने के बाद ये फिकायत रहती है कि ये मैदा अलग हो जाता है अगर तेल कम गर्म रहेगा तो ये अलग नहीं होता ये वही मैदा है जिसका गोल हमने क्यार किया था आप चाहें तो इसमें नमक भी डाल सकते हैं हलका सा हमने यहां नमक नहीं आड़ किया है कि आश पर 15 मेर तर पकने देंगे हैं देखिए हमारे पिन विल्स हलका गोल्डन होने लगे हैं कि इसे पूरा गोल्डन होने तक परकाएं कि देखिए हमारी पिन विल्स पाई हो चकी है पूरी तरह से इनको हम एक क्रेप में निकाल लेंगे अब हम गयास को बंद कर देंगे तक हमारा तेल थोड़ा ठंडा हो जाए क्योंकि हमें इसको फ्राइ करने के लिए कम गरमी तेल चाहिए होता है यह देखिए हमारे पोटेटो पिन विल्स तैयार है इसे हमने टुमेटो सास के साथ सद किया है आप इसे हरी जटनी के साथ भीखा सकते हैं और बनाइए जरू अगर आपको यह अच्छी रखें तो प्लीस हमारा चनल सब्सक्राइब करिए हमारे वीडियो को लाइक कीजिए थैंक्यों झाल